अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से मज़ेदार से मटन के कच्चे कीमे के कबाब। बहुत ही झटपट आसानी से घर पर बन जाते हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं अंदर से माशाल्लाह, और बहुत ही डिलीशियस बनते हैं। ज़रूर बनाइएगा, ये देखिए। तो चलिए बनाते हैं साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कच्चे कीमे के, वो भी मटन के कबाब सॉफ्ट सॉफ्ट बनाते हैं। चलिए, यूजुअली कच्चे कीमे के कबाब कीमे से ही बनाए जाते हैं, बट मेरे यहाँ अच्छा कीमा मिलता नहीं है, तो मैं क्या करती हूँ, आधा किलो मटन का बोनलेस मंगा लेती हूँ, इस कदर मीडियम पीसेस करवा लेती हूँ और इसकी चर्बी निकाल लेती हूँ। दो तीन पानी से धो के इसे दस पंद्रह मिनट के लिए नितारने के लिए साइड पर रख देती हूँ। जब ये कम्प्लीटली ड्राई आउट हो जाए, अच्छा अगर आपके पास समय ना हो ड्राई करने के लिए, ऐसा छन्नी के ऊपर रखने के लिए, तो आप इसे पैड ड्राई यानी कि टिश्यू से पोंछ सकते हैं। जब कम्प्लीटली ड्राई आउट हो जाए तो इसे डाल दीजिए चॉपर के अंदर, और इसके साथ साथ यहाँ पर मैं दो ब्रेड डाल देती हूँ, जो हमारे ब्रेड आते हैं ना खाने के, वो ऐसा पीसेस करके डाल दीजिए और इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए कीमे के अंदर। अब ये बन गया हमारा कीमा, और अब ये निकाल कर मैं एक बड़ी सी प्लेट में डाल देती हूँ थाली के अंदर। इसमें डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार, मैंने एक छोटा चाय का चम्मच डाला है, आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब ये है ना भुना और दरदरा पिसा हुआ धनिया है, मेरे पास इतना ही रखा है, तो ये आधा छोटा चाय का चम्मच है लगभग, तो मैं ये डाल देती हूँ। लेकिन यूजुअली मैं ये डेढ़ से दो छोटे चाय के चम्मच डालती हूँ, बट मेरे पास नहीं है तो मैंने आधा छोटा चाय का चम्मच ये डाला और बाकी एक छोटा चाय का चम्मच जो धनिया पाउडर आता है ना, मैं वो डाल देती हूँ। तो आपने देखा टोटल धनिया मैंने आधा जो पीसा हुआ दरदरा पीसा वाला आधा डाला छोटा चाय का चम्मच, और एक छोटा चाय का चम्मच ये डाला पाउडर वाला। अब आप मेरी तरह चाहें तो आधा आधा डालें या मेरी तरह चाहें तो एक ही डालें। मैं तो यूजुअली धनिया भुना पीसा वाला ही डालती हूँ, डेढ़ या दो छोटे चाय के चम्मच। अब यहाँ डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स और एक छोटा चाय का चम्मच या फिर थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर। मैं थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ। वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए, दो तीन हरी मिर्चियों को बारीक काट कर डाल दीजिए। ये दो मीडियम साइज की छुंदा यानी कि बारीक कटी हुई प्याज है, ये भी डाल दीजिए। आप चाहें तो इसे थोड़ा निचोड़ कर डालना चाहें तो डाल सकते हैं। अब मेरा जो कीमा वो हल्का मुझे थोड़ा गीला गीला लग रहा है, तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है एक टेबल स्पून बेसन। मैंने भूना नहीं, आप चाहें तो भून सकते हैं। और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए, तीन चार मिनट तक बहुत अच्छे से मसलिए इसको कि कीमे में बहुत अच्छे से ये सारे फ्लेवर्स आ जाएं और बहुत अच्छे से इन्फ्यूज़ हो जाएं ये सारे फ्लेवर।
मुझे जो कीमा है ना अभी भी थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर लग रहा है, तो मैं यहाँ अभी भी एक टेबलस्पून भुना नहीं है मैंने, लेकिन ऐसे ही डाल देती हूँ बेसन। तो यहाँ टोटल मैंने दो टेबलस्पून जितना बेसन डाला है, पहले एक टेबलस्पून और अभी फ़िलहाल वापस एक टेबलस्पून, क्योंकि मुझे थोड़ा सा कीमा गीला लग रहा है। वैसे भी आपने देखा स्टार्ट में मैंने पीसने में इसमें दो ब्रेड डाले थे, दो ब्रेड इसी के लिए डाले थे कि जो भी मॉइस्चर हो और गीलापन हो कीमे के अंदर, आई मीन गोश्त के अंदर, तो वो पूरा निकल जाए। तब भी यहाँ मुझे थोड़ा गीलापन लग रहा था कीमे में, तो मैंने दो टेबलस्पून बेसन डाला। अब ये टोटली आपके कीमा जो बना रहे हो या कीमा जो होगा उसके ऊपर डिपेंड होगा। आप चाहें तो टोटली स्किप भी कर सकते हैं दो टेबलस्पून बेसन, या फिर आपको भी गीला गीला लगे तो आप एक या दो टेबलस्पून बेसन डाल सकते हैं। चलिए मैंने चार पाँच मिनट अच्छे से मैंने इसे मसल लिया था और अच्छे से ब्लेंड हो गया। तो अब आप चाहें तो आधे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। मैं यहीं से प्रोसीजर चालू कर देती हूँ। हाथों को थोड़ा सा तेल से ग्रीस कीजिए, एक मीडियम मिक्सचर लीजिए और इसे पहले तो बॉल बनाइए और फिर चपटा कर दीजिए और साइड से अच्छा शेप देते जाएं और इसे साइड पर रख दें। इसी तरीके से सारे आप कबाब्स बना सकते हैं। अब आप ज़्यादा बड़े-बड़े मिक्सचर लेंगे तो बड़े कबाब बनेंगे तो कम आ, हमारे कबाब्स बनेंगे, अगर आप छोटे लेंगे तो कबाब ज़्यादा बनेंगे। तो ये टोटली जो साइज़ है वो आपके ऊपर डिपेंड है, आपको जितना बड़ा छोटा रखना है उतना रखिए। लेकिन हाँ, बीच में से चपटा होना ज़रूरी है क्योंकि जब ये फ्राई होंगे ना तो ये थोड़े फूलते हैं। चलिए अब मैं इसे फ्रिज के अंदर आधे घंटे के लिए रहने देती हूँ, थोड़ा सा सेट हो जाएंगे ना। चलिए तकरीबन आधा घंटा हो चुका है, मैंने निकाल लिया फ्रिज से। अब फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए, तेल अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए और उसके बाद आप ये जो हमारे कबाब्स हैं ये लगा दीजिए। अच्छा, अब कबाब बहुत ज़्यादा मत डालिएगा फ्राई पैन के अंदर एक साथ, नहीं तो फिर टूट फूट भी सकते हैं। आप पलटना होगा आपको तो फिर वो एक दूसरे में टूट फूट भी सकते हैं, तो इसके लिए कम डालिए, एक साथ सारे मत डाल दीजिए, बैचेस में फ्राई कीजिएगा इसे। और जब इसे स्लो आंच कर दीजिए और स्लो आंच करके इसे समझिए ना दो तीन मिनट तक पकने दीजिए, फिर पलट दीजिए, स्लो आंच पर ही रहने दीजिए, फिर से दो तीन मिनट तक पकने दीजिए। इसी तरीके से आप टोटल उलट पलट करते हुए इसे ग्यारह बारह मिनट तक पका लीजिए। अब मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा स्लो कर रही हूँ और थोड़ा स्लो से मीडियम आंच पे रख रही हूँ, क्योंकि क्या पता बार बार <laughs> कभी कभी मेरा है ना चूल्हा वायड़ा चाला करता है और वो थोड़ा सा बंद हो रहा है चूल्हा, तो इसके लिए मैं थोड़ा सा स्लो से मीडियम आंच पर भी रख रही हूँ। चलिए जब पूरे टोटल दस मिनट हो जाए ना तो उसके बाद आप चाहें तो मीडियम आंच कर लीजिए। मीडियम आंच जैसे मैंने अभी कर लिया, दस मिनट हो गए तो अब उलट पलट करते हुए हल्के डार्क स्पॉट्स आ जाएं तो एक दो मिनट डार्क स्पॉट्स दिला दीजिए। जब स्पॉट्स आ जाए हमारे कबाबों के ऊपर उलट पलट करते हुए तो निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे पैचेस में फ्राई कर लीजिए। अच्छा, अगर आपको ज़्यादा डार्क स्पॉट्स नहीं दिलाने हैं तो कोई बात नहीं, बट मुझे थोड़े से क्रिस्पी अच्छे लगते हैं तो मैं थोड़े से ज़्यादा डार्क स्पॉट्स दिला रही हूँ मेरे कबाबों के ऊपर, जैसे आप देख सकते हैं।
बस 11-12 मिनट तक आपने टोटल पकाना है, उसके बाद निकाल कर नितार कर साइड पर रख दीजिए और बैचेस में फ्राई कर लीजिए। इस रेसिपी में स्पाइस जो भी है, हरी मिर्च और सूखी हुई लाल मिर्च की वो जो चिली फ्लेक्स हैं वो, उसका इस्तेमाल अपने स्वाद अनुसार कीजिएगा। अच्छा, यहाँ पर आपने देखा कि मैंने कीमे का इस्तेमाल नहीं किया है, तो मैं आपको भी यही एडवाइस करूँगी कि कीमा मत लीजिएगा, क्योंकि क्या होता है ना, जब आप कीमा ले रहे हैं तो उसके अंदर जब अगर पानी अच्छे से नितरता नहीं है ना, तो उसमें पानी रह जाता है, इसका मतलब मॉइस्चर रह जाता है। जब मॉइस्चर रह जाता है तो क्या होता है ना, हमारे जो कबाब है ये टूटने के डर होते हैं, सबसे पहली बात तो ये। और दूसरी बात ये होती है कि जब हम फ्राई करते हैं ना, तो ये जो तेल है ना बहुत ज़्यादा उड़ता है हमारे ऊपर, हाथ वाथ पर बहुत, और गरम गरम तेल लगता है तो बहुत प्रॉब्लम होती है ना। तो इसके लिए ये सारी चीज़ें अवॉइड करने के लिए आप चाहें तो मेरी तरह पीसेस ही लेकर घर में गोश्त का कीमा बना लीजिएगा। अगर आप एकदम श्योर हैं कि नहीं कीमा एकदम ड्राई है तो फिर कीमा लीजिएगा, आपकी मर्जी है। अच्छा, अब ये जो हरी चटनी है इसका लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। इसी तरीके से मैंने खूब सारी मटन की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर बनाकर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी बनी है माशाल्लाह, और एकदम सुपर सॉफ्ट हुई है मटन के कीमे की, तो ज़रूर बनाइएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।